आज तक सुधीर सिंह ने कभी रंगदारी नहीं मांगी। आज तक सुधीर सिंह ने कभी पैसे पे किसी की हत्या नहीं की। आज तक सुधीर सिंह कभी किसी ऐसे मामले में अपहरण नहीं किया। मैं
सवाल खड़ा कर रहे हैं आपके ऊपर बार बार कि छवि को, आपकी छवि को लेकर बार बार सवाल खड़ा कर रहे हैं कि
अब जो उनको यही कमी दिखाई दे रही होगी तो यही कमी निकालेंगे। इसमें मैं क्या कर सकता हूँ?
नहीं, लेकिन सफाई तो देनी पड़ेगी ना जब
मेरी बैक फ्लैश में मेरे जाएँगे तो मैं अभी बहुत छोटा सा था, उस समय में जो है कि मेरे पिता की हत्या कर दी जाती है। थोड़ा मैं बड़ा होता हूँ, किशोर अवस्था में आता हूँ तो मेरे भाई को जो है कि बीच कचहरी में गोलियों से भून के उनकी हत्या कर दी जाती है। जो है कि मैं तो सौगंध भी खाता हूँ कि मैं राजनीति करना छोड़ दूँगा और
नमस्कार, Inside Bharat TV देख रहे हैं आप और मैं हूं विकास गोस्वामी। गोरखपुर की नौ विधानसभाएँ और सभी की सभी विधानसभाओं पे मौजूदा सरकार की नज़र है, क्योंकि अब योगी जी गोरखपुर से चुनाव लड़ रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि पूर्वांचल पे जो उनकी राजनीतिक गुड़ा गणित लगा रहे हैं उसको लेकर माथा पच्ची चल रही है। मेरे हम लोग इस वक्त मौजूद हैं सहजनवा विधानसभा में, ग्राम सभा मुंडा है और गांव का नाम अचिया पार है, और मेरे साथ बसपा से प्रत्याशी सुधीर सिंह जी हैं। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका Inside Bharat TV पे।
धन्यवाद।
योगी जी गोरखपुर से चुनाव लड़ रहे हैं, असर करेगा क्या?
वो तो वक्त बताएगा, वक्त बताएगा।
सुधीर सिंह क्या सोच रहे हैं इसके बारे में?
सुधीर सिंह सहजनवा विधानसभा के बारे में जानते हैं। यहाँ का मैं फिर इसके पहले भी मैंने आपको बताया था, सुधीर सिंह यहाँ का बेटा है। बेटा जो है अपने सभी नौजवान साथियों के पास, पिता तुल्य बुजुर्गों के पास, अपनी माताओं के पास जा रहा है। निश्चित रूप से जो है जन समर्थन मिल रहा है और मैं तो मान के चल रहा हूँ कि मैं चुनाव जीत रहा हूँ। खैर आगे दस तारीख को पता चल ही जाएगा।
विपक्षी पार्टी के जो लोग घूम रहे हैं, अभी खैर घोषित नहीं हुआ है कि कौन प्रत्याशी रहेगा, सवाल खड़ा कर रहे हैं आपके ऊपर बार बार कि छवि को, आपकी छवि को लेकर बार बार सवाल खड़ा कर रहे हैं कि वो बहुत ही सख्त किस्म के इंसान हैं और अपराध की दुनिया तमाम मतलब की चीज़ें आगे पीछे जोड़ा जा रहा है, क्या कहेंगे इस पे?
अब तो बोलने के लिए उनके पास कुछ है ही नहीं। रोजगार का मुद्दा ले लिया जाए, गड्ढा मुक्त सड़क की बात कर ली जाए और मेरे अपार जन समर्थन को देखकर वो लोग कुछ ना कुछ तो कमी निकालेंगे ही निकालेंगे। अब जो उनको यही कमी दिखाई दे रही होगी तो यही कमी निकालेंगे। इसमें मैं क्या कर सकता हूँ?
नहीं, लेकिन सफाई तो देनी पड़ेगी ना जब वार होगा तो चूँकि अब जुबानी तीर छोड़ी जा रही है और मुझे लगता है कि हम लोग लास्ट चरण में हम लोग मतलब कि गोरखपुर वालों का चुनाव है और जुबानी तीर ही अब सब कुछ करेगा।
आइए आइए मैं बताता हूँ।
मुद्दे पे
भारतीय संविधान में आत्मरक्षा करना कोई पाप नहीं है, कोई जुल्म नहीं माना जाता है, कोर्ट भी उसको छोड़ती है। और रह गया बात कि अगर मेरी मेरी बैक फ्लैश में मेरे जाएँगे तो मैं अभी बहुत छोटा सा था, उस समय में जो है कि मेरे पिता की हत्या कर दी जाती है। थोड़ा मैं बड़ा होता हूँ, किशोर अवस्था में आता हूँ तो मेरे भाई को जो है कि बीच कचहरी में गोलियों से भून के उनकी हत्या कर दी जाती है। बहुत से दोस्त भी हमारे मारे गए और किसी भी आदमी के सामने अगर जो है कि ये परिस्थितियाँ आ जाएँ तो निश्चित रूप से वो अपना बचाव करेगा। और मैं अपना बचाव किया और अपने बचाव करने में अगर जो है मुझे कोई गलत समझे, सही समझे, मगर कोई उठा के देख लीजिए आज तक सुधीर सिंह ने कभी रंगदारी नहीं मांगी। आज तक सुधीर सिंह ने कभी पैसे पे किसी की हत्या नहीं की। आज तक सुधीर सिंह कभी किसी ऐसे मामले में अपहरण नहीं किया। मैं जो है कि फिर वो मेरे ऊपर अगर, मेरे ऊपर जो भी आरोप लगा रहे हैं, उस आरोपों को देखें कि मेरे ऊपर आरोप कैसे हैं। आपके पिता को कोई एक थप्पड़ मारेगा तो आप जो है कि पिता को आप आप जो है कि थप्पड़ मारने का प्रयास अपने जो है विपक्षी को ज़रूर करेंगे। मैं मैं तो अपने बाप भाई सबको खो दिया, मगर फिर भी जो है मेरे द्वारा कोई प्रतिक्रिया नहीं हुई। मैं अपने आप को बचाया, अब अपने आप को बचाने में जो है कि लोग रखा या जो भी चीज़, तो अब जो है कि कोई कुछ भी कह दे, मैं दबंग हूँ, क्या हूँ, जो भी हूँ, तो जिसको जो कहना है कहता रहे। मान लीजिए सुधीर सिंह को जो करना रहेगा वो करते रहेंगे।
पिछली बार मैंने आपका एक इंटरव्यू किया था और शायद कोई सम्मेलन था वहाँ पे आपका। एक वीडियो काफ़ी तेज़ी से वायरल हो रहा है, कट वीडियो है उसमें से, मैंने आपको भेजा भी था वो वीडियो कि, और वो सवाल बहुत महत्वपूर्ण था, हालाँकि अब उस सवाल को लेकर एक अलग प्रतिक्रिया और वो वीडियो वायरल हो रहा है। वो वीडियो ये था, मैंने आपसे सवाल पूछा था कि सहजनवा में यदि मान लीजिए कि इनकेस आप जीत जाते हैं और सरकार आपकी नहीं बनती है तो वो फिफ्टी फिफ्टी वाला मामला आप कैसे निपटाएंगे? तो आपने फिफ्टी फिफ्टी मतलब कि यहाँ के जो स्थानीय लोग हैं आरक्षण को लेकर कि जो गीडा में जितनी भी कंपनियां हैं फिफ्टी परसेंट हमारे लोग रहेंगे और उसके बाद फिफ्टी बाहरी आ सकते हैं।
पूरी बात बोलिए, कौन सी फिफ्टी फिफ्टी है?
तो इसमें आपने एक जवाब दिया था कि सुधीर सिंह का विधायक होना ही काफ़ी है, और वो कट वीडियो बना के मतलब आपके हो सकता है प्रशंसक लोग उस वीडियो को वायरल किए हों, तो मैंने इनको भेजा था। तो ये छवि कहीं ना कहीं एक छवि मतलब भी बताता है हाँ कि सुधीर सिंह कैसे इंसान हैं।
फिफ्टी परसेंट मेरे लोग का मतलब क्या आप समझ लिए? मेरे लोग का मतलब है सहजनवा सहजनवा विधानसभा का हर एक बेटा, हर एक नौजवान मेरा भाई है, हर एक बुजुर्ग मेरे पिता तुल्य है, और यहाँ पे जो माताएं हैं वो मेरी माँ हैं।
सहजनवा के लोग, सहजनवा के लोग।
और आप बता दीजिए कि एक ठेकेदार को बीच में खड़ा करके बंगाल, बिहार, रांची, यहाँ से आप जो है कि बुला के ले आते हैं लेबर साढ़े सात हज़ार पे, और पंद्रह सौ ठेकेदार रखता है और दो तीन हज़ार रुपया जो है कि ये उद्योगपति अपने जेब में रखते हैं और बारह बारह घंटा नौकरी करा कर खून चूसने का जो काम ये कर रहे हैं उद्योगपति लोग, ये निश्चित रूप से अगर सुधीर सिंह विधायक होंगे तो ये तो नहीं ही होने दूंगा। फिफ्टी परसेंट यहाँ के लोग होंगे और फिफ्टी परसेंट वो जो ठेकेदार लेके आए बिहार रोड पे उतर के लड़ेंगे।
नहीं तो ये लड़ाई कैसे?
आप देखिएगा, सामने आएगा आपके, जिस तरह से लड़ेंगे उस तरह से दिखाई देगा ही।
चलिए, जनता के बीच में चल रहे हैं, रिस्पांस कैसा मिल रहा है?
ये आपको खुद पता करना चाहिए, आप जो है कि पता कीजिए, आपको जो है कि जानकारी हो जाएगी।
नहीं, हम तो हम लोग तो पता कर ही रहे हैं। आपको कैसा लग रहा है, क्या मतलब सही दिशा में जा रहे हैं, कितना काम करना है, कम काम कर रहे हैं, ज़्यादा काम कर रहे हैं? एक होता है ना कि आदमी जब काम करता है तो एक अपना अंदर ही अंदर सोचता है कि हाँ मैं सही जा रहा हूँ कि नहीं जा रहा हूँ।
देखिए जो है कि ये न, ये बहुत अच्छी बात आपने मुझसे पूछी कि अनुभवहीन आदमी कभी राजनीति कर ही नहीं सकता। तो इसके पहले मैं ब्लॉक प्रमुख रहा, क्षेत्र पंचायत सदस्य रहा, तो लगातार जो है कि मैं राजनीति में सक्रिय रहा। मेरे पिताजी ब्लॉक प्रमुख रहे, मेरे उसके पहले जो है कि मेरे ही बाबा थे वो ध्रुव नारायण सिंह, वो ब्लॉक प्रमुख भी रहे, विधायक भी रहे यहाँ से। उसके पहले जब देश आज़ाद हुआ तो रामजादा सिंह मेरे ही परिवार के सदस्य थे, रामजादा सिंह यहाँ पे ब्लॉक प्रमुख हुए। तो जो है कि ये हम लोगों का जो तेरह चौदह गांव की पटीदारी है, ये जो है कि पहले से ही राजनीतिक है और निश्चित रूप से जो है कि अनुभव है मेरे पास। और मैं उस अनुभव, वो अनुभव जो है कि इसके पहले मैं मैं चाहता तो इसके पहले भी विधानसभा का चुनाव लड़ सकता, मगर मैं पहले पाँच साल इसके पहले पूर्व में पहले अनुभव के लिए मैं ब्लॉक प्रमुख का चुनाव लड़ा, फिर विधानसभा का चुनाव अब लड़ने आ रहा हूँ। निश्चित रूप से मैं जो है क्षेत्र में घूम रहा हूँ, यहाँ की जनता की आँख को देख रहा हूँ और जनता की आँख देख के मैं बता दूंगा कि कौन मुझे वोट देगा, कौन मुझे वोट नहीं देगा। तो ये आपको मैं आश्वस्त करा दूं कि मैं चुनाव जीत रहा हूं। आप दस तारीख को फिर मुझसे मिलिएगा, फिर मेरा इंटरव्यू ले लीजिएगा मिठाई के साथ।
मिठाई के साथ, एक आखिरी सवाल, और ये सवाल ज़रूरी भी है क्योंकि सोशल मीडिया पे काफ़ी तेज़ से वायरल हो रहा है, चूँकि आप बसपा के नेता हैं। एक गाना चल रहा है कि जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे, प्रदेश में फिर से भाजपा सरकार बनवाएंगे। क्या कहेंगे इस गाने पे आप?
राम, श्री रामचंद्र जी के हम लोग वंशज हैं। मैं महाराणा प्रताप का वंशज हूँ और महाराणा प्रताप श्री रामचंद्र जी के वंशज हैं और निश्चित रूप से जो है सिसोदिया राजपूत हूँ मैं और निश्चित आस्था मेरी भी है श्री रामचंद्र जी पे। मगर राम को लाए हैं, राम को कौन राम को ले दिया? सुप्रीम कोर्ट का आदेश नहीं रहता तो क्या कोई और राम को ले देता? आप इसके पहले देखिए कि राजीव गांधी जी ने जो है कि मंदिर का ताला खुलवाया था। आप देखे होंगे लगातार जो है कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ जो है कोर्ट का आदेश नहीं रहता तो निश्चित रूप से राम मंदिर नहीं बनता। आप बार बार आप लोगों को दिखाई नहीं देता है कि पीएम केयर फंड, इसके बाद राम मंदिर के नाम पर जो है कितनी कितनी वसूलियाँ हो रही हैं। आप देखे होंगे जो ज़मीनों के ज़मीन जो वहाँ पे ख़रीदारी की जा रही है। तो खैर मुझे इस बारे में कुछ नहीं बोलना है, मैं सिर्फ सहजनवा के बारे में बोलूँगा, मैं सहजनवा के ही बारे में सोचूंगा और सहजनवा की धरती मेरी माँ है और सहजनवा की धरती की ही मैं बात करूँगा। और आप सहजनवा की धरती की बात ये जान लीजिए कि मेरा मुद्दा रोजगार का मुद्दा है, मेरा मुद्दा आमी नदी के बंधे का मुद्दा है। वहाँ कैली, कुल्ही, तेनुअन, गाड़र, कटका, कैली, ये सारे जो है कि गांव जो बाढ़ से प्रभावित होते हैं उस, और वहाँ पे जो दूषित पानी है जिससे जनजीवन प्रभावित होता है, मैं उसके बारे में बात करूँगा। मैं पाली ब्लॉक में रेगुलेटर के मामले पे बात करूँगा जिसकी वजह से जो है यहाँ पर आप देखे होंगे कि बाढ़ आ जाता है। मैं यहाँ पे फैक्ट्रियों के मुद्दों पे बात करूंगा कि जो उद्योगपति जो भारतीय जनता पार्टी की गोद में बैठकर जिस तरीके से यहाँ पे जितने भी लेबर हैं उनका खून चूसने का काम कर रही है, यही भारतीय जनता पार्टी की सरकार है जो डबल इंजन की, ये लगातार जो है कि इन्हीं मामलों पे धरना दिया करती थी सर्किल रेट पे। आप बताइए, वहीं पर बगल में साढ़े, वहीं पे बगल में छः लाख रुपया डिसमिल ज़मीन का रेट देते हैं और वहीं बगल में बहत्तर हज़ार रुपया देते हैं। इसी तरीके से धीरे धीरे गीडा भी तो पूरे आगो, गीडा के आगोश में पूरा सहजनवा विधानसभा आना है। आज अगर सहजनवा विधानसभा के नौजवान, किसान, बुजुर्ग, ये लोग अगर आज नहीं चेते और कोई एक सशक्त नेता को यहाँ पर जो है कि उपस्थिति या उसको उस पर विश्वास नहीं करेंगे तो निश्चित रूप से उनका लड़ाई लड़ने वाला कोई नहीं होगा। और उनका लड़ाई लड़ने के लिए उनका बेटा यहाँ पर आया हुआ है। एक बार मैं चाहूँगा कि मेरे ऊपर ये लोग विश्वास करें। अगर पाँच साल में जो है कि मैं इन लोगों के विश्वास पे खरा नहीं उतरूँगा तो निश्चित रूप से, निश्चित रूप से जो है कि मैं तो सौगंध भी खाता हूँ कि मैं राजनीति करना छोड़ दूंगा और जो है कि ये मैं यहाँ की जनता से भी ये अपील करता हूँ, इसके बाद मेरा बहिष्कार कर देंगे। मगर एक बार जो है कि सुधीर सिंह के ऊपर ज़रूर विश्वास करें, उनको अपने, उनको जो है अपने नेतृत्व दिखाने का मौका दें। अगर नेतृत्व दिखाने का मुझे मौका मिलेगा तो ही मैं कुछ कर पाऊँगा।
एक आखिरी सवाल, और ये सवाल नहीं है, सुधीर सिंह जी से एक आश्वासन है, यदि चुनाव जीतते हैं, शुभकामनाएं हैं, सबको शुभकामनाएं जो जो लड़ाई लड़ेंगे। एक आश्वासन चाहता हूँ, आपने आमी नदी की बात कही और आमी नदी का जो गंदा पानी है उसका कारण भी आप जानते हैं और सब लोग जानते हैं। सुधीर सिंह पाँच साल के भीतर, पूरे पाँच साल अपने अगर यदि जीतते हैं तो वो पानी स्वच्छ होगा जो आपके एरिया में आता है, क्या वो पानी स्वच्छ होगा? चूँकि गीडा से ही प्रभावित होकर आमी नदी का पानी गंदा होता है।
मैं बता तो दिया कि गीडा से प्रभावित होकर जो यहाँ का जनजीवन जो प्रभावित हो रहा है, मेरी लड़ाई ही यही है। मैं आपको तो तीनों मुद्दा अपना बता दिया, मैं इसी मुद्दे पर लड़ाई लड़ रहा हूँ और यही मुद्दा मेरा है। और निश्चित रूप से मैं इस मुद्दे पर लड़ाई लड़कर और आमी नदी की सफाई हो, चाहे गीडा में रोजगार की बात हो, मैं सब कराने का प्रयास करूँगा। और निश्चित रूप से जो है कि पाँच साल बाद फिर आप मुझसे जो जब मैं चुनाव लड़ूंगा, अभी तो आप भी बहुत यंग एज के हैं और जो है कि मेरी भी उम्र अभी सैंतीस साल है, तो निश्चित रूप से हम लोगों को अभी बहुत आगे तक राजनीति करनी है। एक बार
बारह साल का फासला है हमारे और आपके उम्र के बीच में।
हाँ हाँ, बारह साल का फासला है और अभी तक हम लोग स्वस्थ हैं, कोई बीमारी नहीं है हम लोगों को। तो ये है कि अभी हम लोग लंबा चलना है। निश्चित रूप से जनता को, जनता से झूठ बोलकर कोई पाँच साल चल सकता है, उसके बाद दस साल चल सकता है, उसके ऊपर नहीं जा पाएगा।
बहुत बहुत शुक्रिया Inside Bharat TV से बातचीत करने के लिए।
धन्यवाद।
तो आप थे सुधीर सिंह जी सहजनवा से बहुत ही दमदारी से चुनाव लड़ रहे हैं। बाकी कैमरे के उस पार से मेरा सहयोग कर रहे हैं अखिलेश, मैं विकास गोस्वामी और आप Inside Bharat TV देख रहे हैं। धन्यवाद।